क्या? समझ में नहीं आ रहा। तो हमने क्या किया ना, इन तीनों कैंडल को जोड़ दिया, this plus this plus this, और इन तीनों कैंडल को जोड़कर हम लोगों को ये प्राइस एक्शन मिलता है। अब एज ए ट्रेडर अपने क्या करेंगे, या तो अपना स्टॉप लॉस यहां पर आ गया, अपने स्टॉप लॉस खा लिए, इसको लेके रोते रहो, या यहां पर भी कैश इन कर देते हैं, यहां पर भी हम जो है कुछ कमाने का सोचते हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? हम कैंडलस्टिक की बात कर रहे थे और पिछले कई हफ्तों से हमने सिर्फ कैंडलस्टिक के बारे में डिस्कशन की है। पहले आपके साथ हम लोगों ने बिगनर लेवल की बात करी, फिर एडवांस लेवल की, फिर एक्सपर्ट लेवल की, और लास्ट वीक हम लोगों ने मास्टरी लेवल पार्ट वन रिलीज किया था। आज के एपिसोड में हम मास्टरी लेवल पार्ट टू देखेंगे और इस एपिसोड में हम और भी गहराई में घुसेंगे कैंडलस्टिक के अंदर और भी एडवांस कंसेप्ट्स को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ एक मोमेंटम ट्रेड का तरीका, candlesticks के साथ मोमेंटम ट्रेड, हाँ जी, कैंडलस्टिक को यूज करके एक मोमेंटम ट्रेड का तरीका भी देखेंगे। तो इस बात की जल्दी से चलते हैं हमने प्रेजेंटेशन की ओर और शुरू करते हैं candlesticks की एडवांस एनालिसिस। और फ्रेंड, मेरे ख्याल से आ, आज के एपिसोड के बाद अगर आपने लास्ट चार पांच एपिसोड हम लोगों के देख लिए कैंडलस्टिक के, तो आज के एपिसोड के बाद आपको कैंडलस्टिक कहीं से भी सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी एक्स्ट्रा पैसा खर्च कर। ये वन ऑफ द बेस्ट और वन ऑफ द कंप्लीट प्रोग्राम है कैंडलस्टिक पे, और ये सीरीज हमारी कंप्लीट सीरीज होगी कैंडलस्टिक के ऊपर, राइट। इससे ज्यादा आप पैसे खर्च के भी नहीं सीख पाओगे, ये मैं आपको गारंटी देता हूं, राइट। तो अब हम नेक्स्ट जो डिस्कशन करेंगे वो है record session count. देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही एडवांस कंसेप्ट है ये record session count. और रिकॉर्ड सेशन का मतलब क्या होता है? रिकॉर्ड सेशन जापानीज वर्ड है, और जहां पर, जहां पर रिकॉर्ड, जहां पर जापानीज लोग रिकॉर्ड सेशन का मतलब होता है अचीविंग न्यू हाई। मतलब कि अगर आपके candlestick patterns, आपके कैंडलस्टिक चार्ट एकदम स्ट्रांगली एक ही डायरेक्शन में बढ़ते जा रहे हैं, तो करीबन सात आठ नौ सेशन से लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो ये, ये इंडिकेट करता है कि ट्रेंड जो है वो एक डायरेक्शन में एक्सटेंड हो चुका है और हो सकता है यहां से करेक्ट करेगा। तो इसका मतलब क्या है कि जैसे कि आप अगर समझिए डेली चार्ट देख रहे हो तो ये एक दिन का कैंडल है, ये दो दिन का कैंडल है, तीन दिन का कैंडल, चार पाँच छः सात आठ, तो लगातार अगर आप देखोगे इस तरह से कैंडल अगर जो है लोज बनाती जा रही है, हर एक बार जो है एक नया लो बना रही है, तो ऑलमोस्ट छः सात आठ कैंडल के बाद there is a high chance कि यहां से या तो ये ट्रेंड साइडवेज चला जाएगा या ये रिवर्स कर जाएगा। तो उसी को record session count बोला जाता है। और ये record session count friend generally बहुत अच्छा काम करता है वीकली और मंथली चार्ट्स पे। तो लॉन्ग टर्म चार्ट्स पे अच्छा काम करता है, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म चार्ट्स पे भी बेटर काम करता है। तो आप जरूर जाके सबको चार्ट्स पे देखिएगा। देखिए चार्ट्स पे देखना बहुत जरूरी है। यहाँ पर हम आप, आप अगर हम जो आपको सिखाते हैं, आप, अगर आप उसे बिंज बिंज वॉच, वॉच कर लेते हो, मतलब कि जाकर प्रैक्टिस नहीं करते, जाकर देखते नहीं हो, तो कोई फायदा नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये कैंडल स्टिक का चार्ट और ये अभी हाल ही में निफ्टी का ही चार्ट है, तो बहुत पुराना चार्ट नहीं है, तो आप जाके अगर चार्ट्स को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर देखिए रेगुलर बेसिस पे यहाँ पर पहला दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, लगातार नौ दिनों के लिए निफ्टी ने हायर हाइस बनाया, राइट। और ये भी एक हायर हाई था देखा जाए तो हिसाब से, ये दसवां दिन भी एक हायर हाई था। तो लगातार दस दिनों तक निफ्टी ने हायर हाई बनाया। और यहाँ पर देखिए इस तरह का जब मूवमेंट आता है, लगातार हायर हाइस बन रहे हैं, स्ट्रॉन्ग मूवमेंट होते हैं, तो इसे record session count कहा जाता है। तो लगातार दस दिनों से हम लोगों को हायर हाई मिली, स्ट्रॉन्ग ग्रीन बुलिश कैंडल मिली, और उसके बाद देखिए यहाँ पर निफ्टी ने करेक्ट करेक्शन दिया, राइट। तो मोस्ट प्रोबेबली अभी करेक्शन होगा कि ट्रेंड चेंज होगा ये कोई भी नहीं बता सकता, किसी का पप्पा भी नहीं बता सकता, कोई भी स्टडी नहीं बता सकती आपको दुनिया में कि यहां से ये ट्रेंड क्रैश हो जाएगा कि ये ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा। ये करेक्शन की डेप्थ आपको कोई नहीं बता सकता, इसीलिए कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रेलिंग कहा जाता है कि स्टॉप लॉस को ट्रेल किया जाता है, हमें अपने पोजीशंस को ट्रेल किया जाता है। तो किसी के इस, इस झांसे में मत आइएगा। अगर आपको कोई बताए, कोई आपको बोले कि मैं आपको बता सकता हूं कि यहाँ से निफ्टी कहाँ जाएगी या क्या होगी, नहीं। technical analysis जो होता है एक रिएक्टिव स्टडी होता है, हमें प्राइस एक्शन को देखकर उसके, उस पर रिएक्ट करना होता है, प्रेडिक्टिव स्टडी नहीं है। तो जितने भी टूल्स होते हैं जो प्रेडिक्टिव स्टडी के पीछे काम करते हैं, जैसे कि एलियट वेव्स है, गैन है, लोग, लोग उसे प्रेडिक्टिव टूल बना चुके हैं। और आज जब एलियट वेव, गैन वगैरह, ये टाइम साइकिल वगैरह जब इस्तेमाल करते हो ना, तो आप एक प्रेडिक्शन जो होता है वो करते हो, और आपका जो माइंड, जो आप एक बायस क्रिएट करते हो जिसे आउटपुट बायस बोला जाता है, है तो आप एक आउटपुट से अपने आप को एंकर कर लेते हो कि नहीं एलियट वेव के हिसाब से तो ये बी, बी करेक्शन है, इसके बाद सी ऊपर जाएगा, या टू करेक्शन है, इसके बाद थ्री नीचे जाएगा। तो एक आउटपुट बायस इसे बोला जाता है। तो आपके दिमाग में वो बायस जो होता है वो जम जाता है और उस वजह से आप ट्रेड नहीं कर पाते हो। वैसे भी बहुत कंफ्यूजिंग स्टडीज होती है ये सब, तो मेरे पल्ले की बात नहीं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने C M T, C F T, M S T A, M F T A तक किया है। एम एफ टी ए जो कि टेक्निकल एनालिस्ट में one of the most prestigious जो सर्टिफिकेशन है, एम एफ टी ए, वो भी किया है। पूरे इंडिया में सिर्फ दो एम एफ टी है, मैं एक हूं उनमें से। तो, आ, उसके बाद भी अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि एलियट वेव्स, गैन वगैरह जो कि बहुत कंफ्यूजिंग अगर मेरे लिए है, तो ऑफकोर्स आप समझ लीजिए कि आ, आ, किसी भी एक कॉमन ट्रेडर या किसी भी लेमैन के लिए ये सब स्टडीज को इस्तेमाल करना is very very challenging. Okay, so खैर उस सब बातों को छोड़िए, हम अपने बातों, अपने सब्जेक्ट पे आते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ सेशंस के लिए लगातार यहाँ से कैंडल एकदम record session count करती है, momentum बहुत स्ट्रांग होता है और उसके बाद देर इज अ करेक्शन. तो हमें क्या एक्सपेक्ट करना है कि जब सात आठ नौ कैंडल्स एक ही डायरेक्शन में ऐसे बढ़ जाए तो फिर हमें उस डायरेक्शन में अपनी पोजीशंस बनाने की कोशिश कम करना है। तो इसका इसका जो निष्कर्ष है, इसका रिजल्ट यही होता है कि we shouldn't be like very eager to create a position in this direction. तो अब ऊपर चला गया, दस दिनों से मार्केट लगातार ऊपर हाई राइज बना रहा है और आप यहाँ पर अगर जाके पोजीशन बनाओगे तो आप, आपका तो ऑलरेडी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत ही खट्टा हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पर हम लोगों को इसका एप्लीकेशन ये होता है कि हम लोगों को यहाँ पोजीशन नहीं बनानी है, हम लोगों को थोड़ा धीरज धरना है। उसके बाद यहाँ पर प्राइस एक्शन, मोमेंटम वगैरह सब मिलाकर अगर हमें कंफर्मेशन मिलता है तो हम शॉर्ट भी करेंगे, या तो यहाँ पोजीशन नहीं बनाना है या अपनी प्रॉफिट्स को बुक कर लेना है, वो भी होता है। अब यहाँ पर देखिए ये मंथली कॉन्ट्रैक्ट है गोल्ड का, और आप यहाँ पर देखिए किस तरह से यहाँ पर एक करेक्शन के बाद प्राइस यहाँ से मूव होती है, उसके बाद यहाँ पर ये ट्रायंगल आता है और उसके बाद लगातार one two three four five six seven eight लगातार आठ बार, राइट, record session count आपको हायर हाइज मिलते जाते हैं, बड़े कैंडल मिल रहे हैं, आठ कैंडल। और उसके बाद देखिए अब आप मेरे को बताओ कि यहाँ पर जब हमें record session count मिल गया one two three four five six seven eight, तो क्या कोई, क्या तुक बनता है यहाँ पर कहीं पर एंट्री करने का? कोई तुक नहीं बनता है, क्योंकि ट्रेंड ऑलरेडी बहुत एक्सटेंडेड हो चुका है। तो यहाँ पर हम एंट्री करके क्या करेंगे? वी विल वेट, हम वेट करेंगे करेक्शन का या हम वेट करेंगे कंसोलिडेशन का, उसके बाद हम एंट्री करेंगे। और उसके बाद आप देखिए यहाँ से हुआ भी क्या, लाइक यहाँ से 25% प्लस जो है करेक्शन आपको गोल्ड में देखने को मिला। तो this is the benefit of counting the new highs, right. Record session count मतलब कि कितना बार हाइस बना रहा है उसको हम काउंट करते हैं। This is the benefit of counting record sessions. तो ये अप ट्रेंड में डाउन ट्रेंड में दोनों जगह एप्लीकेबल है। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कैच भी है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट जिसे हम बोलेंगे, एक बहुत इंपॉर्टेंट इसके साथ राइडर भी है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे, तो बने रहिए। यहाँ पर देखिए टाटा कंसल्टेंसी वीकली चार्ट, हम लोगों ने डेली देखा, मंथली देखा, या वीकली चार्ट भी देख लो। तो रिकॉर्ड सेशन मतलब कि देखिए हाइस बनते जा रहे हैं, one two three four five six seven, सात लगातार हायर हाइस बन गए वीकली चार्ट में, सात वीक से लगातार हायर हाई बना रहा है। एंड देन यहाँ पर देखिए they started to come down, right. यहाँ पर फिर हुआ करेक्शन, यहाँ पर हायर हाइज नहीं बनी, उसके बाद यहाँ पर करेक्शन आ गई। और तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोगों को क्या समझना है, हम लोगों को समझना है जब ऐसे record session count, जब सात आठ record session count हो जाए तब हम लोगों को एक नया पोजीशन लॉन्ग में तो नहीं खोलना है, शॉर्ट करेंगे नहीं करेंगे that is a different thing all together. यहाँ पर और एनालिसिस की जरूरत पड़ती है, मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हैं, मार्केट की ब्रेथ एनालिसिस करते हैं, मोमेंटम एनालिसिस करते हैं, देन अल्टीमेटली हम लोग डिसाइड करते हैं whether we will you know type of open a fresh short position और नॉट, राइट। तो इंपॉर्टेंट record session count का इंपॉर्टेंस ये है कि इट विल टेल अस कि ट्रेंड जो है वो एक डायरेक्शन में एक्सटेंडेड है। नीचे के लिए भी सर ये ऐसे ही काम करता है। यहाँ पर देखिए ये नेचुरल गैस का चार्ट है, और ये देखिए मैंने कमोडिटी पे भी दिखा दिया आपको, स्टॉक्स पे भी दिखा दिया। जस्ट इंटेंशन ये है आपको बताने के लिए कि किस तरह से अपने को इस स्टडी को या किस तरह से इस कंसेप्ट को अपने को इस्तेमाल करना। तो ये देखिए record session count यहाँ पर लगातार देखिए, ये पहला कैंडल, दूसरा कैंडल, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, आठ नौ कैंडल लगातार जो है लोअर लोस बनाते जा रहे हैं। उसके बाद देखिए कंसोलिडेशन होकर ये प्राइस जो है ऊपर, तो अपने बॉटम से ऑलमोस्ट 50% की रैली ये यहाँ पर दिया है, 50% की रैली बॉटम से दिया है। तो अब आप समझो कि अगर आप यहाँ पर शॉर्ट कर देते, यहाँ पर शॉर्ट कर देते इस ट्रेंड को नीचे जाते हुए देखकर, तो क्या आपको फायदा होता? नहीं, आपका पोजीशन जो है वो खराब हो जाता। तो record session count का जो बेस्ट बेनिफिट है वो यही है कि जब ट्रेंड एक्सटेंडेड हो उस समय हम लोगों को जो है ट्रेड नहीं करना। अब ये चार्ट कौन नहीं पहचानता, राइट। अगर आप अ, 2020 में आपने मार्केट में एंटर किया है या उस समय आपने मार्केट में एंटर किया होगा तो ये चार्ट आपके जहन में, राइट, ये चार्ट आपके जहन में बसा हुआ होगा। ये है कोविड क्रैश वाला चार्ट निफ्टी का वीकली, राइट। और आप देखो यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, सात कैंडल्स में यहाँ पर लोअर लो बनते जा, जा रहे थे, record session count हुआ। और जैसे ही हमने क्या कहा कि जैसे पांच छठा सातवां कैंडल जो है बनना शुरू हो जाता है उस समय हम लोगों को नई पोजीशंस नहीं लेनी है। तो अगर आप ये देख रहे हो कि यहाँ पर लगातार सात आठ हफ्तों से लगातार मार्केट गिरते जा रहा है तो यहाँ पर और नीचे गिरने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कम हो जाती है। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग रिकवरी आती है। इसके बाद हम सब जानते हैं कि क्या हुआ। देखिए फ्रेंड्स, मैं वापस कहता हूं कि इसके बाद इस तरह का रिकवरी आएगा ये कोई नहीं बता सकता। देखिए ऐसा भी हुआ लास्ट जो एपिसोड में आपने देखा कि यहाँ से मूवमेंट आकर ये साइडवेज चला गया, तो साइडवेज भी जा सकता है और यहाँ पर वो रिकवरी भी आ सकती है। तो यहाँ पर पोजीशन बनाना कैसे बनाना है वो एक अलग कंसेप्ट है, वो एक अलग मेथड है जहां पर आप momentum वगैरह सब इस्तेमाल करते हैं और भी मार्केट ब्रेथ एनालिसिस जो होती है वो इस्तेमाल होती है, and then probably we make our positions here. तो इंटेंशन आप समझिए किस एप्लीकेशन का कहां तक काम है वो समझना बहुत जरूरी है। तो इस एप्लीकेशन का यहीं तक काम था कि record session count हम लोग क्यों करते हैं, राइट। तो एक, एक डायरेक्शन में ट्रेंड एक्सटेंडेड हो जाता है तो उस डायरेक्शन में पोजीशन हमें नहीं बनानी है, तो हमें record session count से पता चल जाता है। अब यहां पर भी देखिए ये लगातार record session count है और हमें यहां पर क्या देखिए लगातार higher highs 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 हायर हाइज मिल गए। अब आप यहां पर क्या देखना चाहोगे? अब यहां पर आप लॉन्ग करोगे नहीं करोगे, तो यहां पर आप क्या देखना चाहोगे? यहां पर ऑफकोर्स आप एक बेरिश कैंडल देखना चाहोगे। अगर यहां पर एक बेरिश कैंडल आता है, साथ में आपकी जो मार्केट की इंटरनल जिसे हम बोलते हैं ब्रेथ एनालिसिस बोलते हैं, वो भी अगर आपको बता रही है कि मार्केट में शॉर्ट पोजीशंस बन रही है, और उसके बाद आरएसआई भी आप देखते हो, आरएसआई में कोई डाइवर्जेंस दिखाई देता है या कोई भी इंडिकेटर आप देखते हो जो आपको बताता है कि यहां पर ट्रेंड कमजोर हो गई है, देन प्रोबेबली ये आपको सकते हो। तो आप जनरली एक स्ट्रॉन्ग मूव के बाद यहां पर ऊपर में क्या देखना चाहोगे? ऑफकोर्स हम बेरिश कैंडल देखना चाहेंगे जो कि हमें कंफर्मेशन देता है कि ये record session count हमें यहां पर लॉन्ग नहीं करना था, and then there is this bearish candle जो हमें एक कंफर्मेशन दे रहा है कि यहाँ से ट्रेंड चेंज होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा। अब आप यहाँ पर देखो ये कैंडल स्टिक और इस शूटिंग स्टार जिसने अगर आप, आपने हम लोगों का पहले वाला कैंडल स्टिक का जितना भी एपिसोड देखा है तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस कैंडल स्टिक के पीछे हुआ क्या है एक्चुअली, राइट। प्राइसेस ऊपर गई, फिर प्राइसेस को नीचे ढकेल दिया गया एंड ऑलमोस्ट लोस के पास यहाँ पर प्राइस जो है वो क्लोज होती है, ऑलमोस्ट लोस के पास क्लोज होती है। इसका मतलब कि बहुत जबरदस्त सेलिंग थी इस सेशन में। तो अगर इस तरह का कैंडल आपको record session count के बाद मिलता है तो ऑफकोर्स आपको यहाँ पर एक सेलिंग मेंटेलिटी आप बना सकते हो कि भाई ठीक है, यहाँ पर अगर थोड़ा सा पुल बैक आएगा तो हम उसके बाद यहाँ पर सेल करेंगे, अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल होना चाहिए। देन ये तो record session count बहुत ही एक इंटरेस्टिंग स्टडी है, बहुत ही एक इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है जो कि candlesticks को यूज करके आप कर सकते हो, और ये एक्चुअली जो है जापानीज लोग ही करते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों का डीप डाइव सजेस्ट करता है। अब हमारा डीप डाइव क्या है फ्रेंड्स, डीप डाइव हम किसे बोलते हैं? हम जो भी स्ट्रैटेजीज यूज करते हैं, चाहे हम अपने मेंटीज के साथ उसे यूज कर रहे हो, चाहे हम अपने प्रोग्राम में यूज करते हो, चाहे मैं खुद trading के लिए यूज करता हूँ, उस, उस स्ट्रैटेजी को हम कम से कम हजारों चार्ट्स पे, हजारों चार्ट्स पे रीड करते हैं और उसके बाद हम एक जो है रिजल्ट निकालते हैं कि ये स्ट्रैटेजी की सक्सेस रेट कितनी है, मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होता है, मैक्सिमम लॉस कितना होता है, किस मार्केट कंडीशन में वो स्ट्रैटेजीज अच्छी चलती है, किस मार्केट कंडीशन में स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं चलती, क्या इंडिकेटर्स लगाने से या क्या मूविंग एवरेज या कुछ भी लगाने से ये स्ट्रैटेजी की एफिशिएंसी बढ़ सकती है। तो डीप डाइविंग होती है। तो हमारा जो डीप डाइव है, जो हम डीप डाइव किया, जो हम लोगों ने रिसर्च किया, वो हमें ये सजेस्ट करता है कि record session count सबसे अच्छा वर्क कब करता है, जब एक अप ट्रेंड हो, अप ट्रेंड के बाद generally record session count work करता है। अब ऐसा क्यों होता है? अब जैसे मैंने आपको कहा कि कभी भी हमें पैटर्न को ऑन एंड सरफेस लेवल कभी भी विश्वास नहीं करना है। किसी भी पैटर्न को अगर हम देखते हैं, किसी भी पैटर्न के बारे में हम समझते हैं या किसी भी पैटर्न के बारे में कोई भी चर्चा कर रहा है, सरफेस लेवल पे उसका भरोसा नहीं करना है। अपने को समझना है कि ये क्यों, मैंने, मैंने अगर कहा आपको कि अप ट्रेंड में बेटर काम करता है तो क्यों करता है। अब इसके पीछे की आप रीजन समझो कि वहां पर जो है ना सर लेट बायर्स आ जाते हैं, राइट, लेट बायर्स आ जाते हैं। आप है ना सब लोगों से सुनना शुरू कर दोगे कि भाई सोना है ना यहां से जो है डबल हो जाएगा, या कोई जैसे कि बहुत अभी लोगों से मैं सुन रहा हूं सब चांदी के बारे में बोल रहे हैं कि चांदी है ना यहाँ से एक लाख टच कर सकती है। तो अब अभी आप जाकर अगर सिल्वर का चार्ट देखो, राइट, अगर आप वीकली चार्ट देखो सिल्वर का, या अभी आप जाके गोल्ड का वीकली चार्ट देखो, तो आपको ये रिलेटेबल लगेगा, नहीं? क्यों? क्योंकि लेट स्टेज हो जाता है जब प्राइस है ना लगातार ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ समय बढ़ रहा है, तो ये अपने लोस से हो सकता है कि सौ परसेंट से ज़्यादा भी बढ़ गई हो। तो यहाँ पर जो लास्ट में तीन चार कैंडल पे जो आते हैं ना, वो जो होते हैं लेट बायर्स होते हैं। और ये जो लेट बायर्स होते हैं ना, ये दिल के बहुत कच्चे होते हैं और है ना कमजोर होते हैं, कान के भी बहुत कच्चे होते हैं। थोड़ा सा भी अगर थोड़ा सा भी जर्किंग लगे ना ऐसे ऐसे करके, तो ये धक करके कहते हैं तुरंत भागेंगे निकल के। और उसके बाद यहाँ पर जो स्मार्ट सेलर्स होते हैं, अभी आप भी स्मार्ट सेलर बन गए, स्मार्ट ट्रेडर बन गए, मैंने कहा ना मास्टरी अब आपको आ गई है, तो अपने जैसे सेलर्स है ना यहाँ पर आके सेल करने की सोचेंगे, तो यहाँ पर बहुत सॉलिड यहाँ प्रेशर लगता है, मार्केट नीचे गिर जाती है। तो अप ट्रेंड में ये ज़्यादा बेटर काम करता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अभी नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में आते हैं जो कि है blending कैंडल्स। देखिए बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट है ये, और ये कॉन्सेप्ट को मैं अभी आपको दिखाऊंगा चार्ट पे। ये जब भी मैं, मैं blending कैंडल्स के बारे में सुनता हूँ ना, तो देखिए ये, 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 ये जो, ये जो कॉन्सेप्ट है ये जापान में लोगों ने यूज़ किया था, राइट। ये जापानीज कैंडलस्टिक मेथड है। लेकिन आ, मैं एक, मैंने एक किताब पढ़ी थी जेसी लिवरमोर की, how to trade in stocks, और उसके एक सेक्शन में मैंने पढ़ा था कि जेसी लिवरमोर क्या करते थे ना कि ट्रेड जब लेते थे उसके बाद दो तीन दिन तक, राइट, एवरी दो तीन दिन में वो ट्रेड को है ना वो ट्रेस ट्रैक करते थे। मतलब ऐसा नहीं कि अभी ट्रेड में घुसा तो उसको हर एक मिनट देख रहे हैं या उसको रोज देख रहे हैं, नहीं, दो तीन दिन के बाद वो ट्रेड को ट्रैक करते थे। तो जैसे आज मंडे को इन्होंने ट्रेड लिया, ट्यूसडे वेडनेसडे नहीं देखेंगे, मैं थर्सडे को वो ट्रेड को देख रहे हैं कि क्या हुआ। तो वो क्या करते थे ना, वो बोलते थे कि एक दो दिन रेगुलर बेसिस पर अगर आप देखते हो ना, डेली प्राइस मूवमेंट है ना, वो नॉइज होती है। तो ट्रेंड को अगर आपको देखना है तो एक दो दिन में मार्केट क्या कर रहा है वो आपको समझना होगा। तो जब मैंने, जब मैं वो पोर्शन पढ़ रहा था उस किताब में, और उसके बाद जब मैंने blended कैंडलस्टिक के बारे में सोचा, तो वो एक कनेक्ट आया कि यार ये बहुत ही जबरदस्त थॉट प्रोसेस है। अब यहाँ जेसी लिवरमोर यहाँ यूएस में बैठे हैं और ये ब्लेंडेड कैंडल, उस समय शायद कैंडलस्टिक के बारे में यूएस तक खबर ही नहीं थी, कैंडलस्टिक क्या होता है यूएस वाले जैसे वेस्टर्न वर्ल्ड वाले जानते ही नहीं थे, बस सीधा कनेक्ट, राइट। तो psychology जो होती है ना traders की all over the world same होती है, वो कभी भी चेंज नहीं होती। और खासकर पैसों को लेकर जब psychology की बात आती है तो everyone will behave in the similar way. इसीलिए technical analysis काम करता रहा है, काम करेगा और आने वाले समय में भी काम करता रहेगा। लोगों की psychology चेंज नहीं होती, लोगों का बिहेवियर चेंज नहीं होता, लोगों का पैसे को लेकर नजरिया चेंज नहीं होता, तो technical analysis हमेशा रहेगा, it will be there, right. चाहे रोबोट्स आ जाए, चाहे रोबोट्स के पापा आ जाए, चाहे रोबोट्स के बाबा जी आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो this is one thing. तो blending ऑफ कैंडल्स के बारे में बात करते हैं। Blending ऑफ कैंडल्स जनरली क्या होता है कि एक दो दिन के प्राइस एक्शन को जोड़ के आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। इससे क्या होता है ना, एक बेटर व्यू आपको मिलता है, आपको एक बेटर थॉट प्रोसेस मिलती है मार्केट की, कि मार्केट को एक बेटर व्यू आप कैसे देखते थे। तो एक दिन देखिए आपको बुलिश लग रहा है, दूसरा दिन बेरिश लग रहा है, अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यार ये हुआ क्या, एक्चुअली मंडे को तो ऊपर था, ट्यूसडे को नीचे था, अब मैं मानूं क्या, वन दिन बुलिश वन दिन bearish, ultimately what is the result. तो आप क्या करो, दोनों को जोड़ दो, राइट, दोनों को जोड़ दो।
And then you get this result. जब आपको समझ, हाँ अच्छा, तो अल्टीमेटली यहां पर ये शूटिंग स्टार बना है। मतलब मंडे को तो बुलिश था ओके, लेकिन ट्यूसडे को बेरिश था। अब यहां कंफ्यूजन आ रहा था तो मैंने दोनों को जोड़ दिया and now I get a shooting star. अब मुझे पता चला ultimately this consolidated price action is bearish, right. ये कंसोलिडेटेड प्राइस एक्शन जो है वो बेरिश है, वो हमें ये शूटिंग स्टार बता रहा है। तो ये कैसे पॉसिबल है? ये पॉसिबल है blending से। जनरली आप टू डेज के प्राइस एक्शन को ब्लेंड कर सकते हो और थ्री डे के प्राइस एक्शन को भी ब्लेंड कर सकते हो, राइट। अभी वीकली चार्ट्स क्या होते हैं? वीकली चार्ट्स फाइव डे के प्राइस एक्शन को जो होता है ब्लेंड करके एक वीकली चार्ट बन जाता है। तो आप दो या तीन दिन के कैंडल को भी ब्लेंड करके वीकली चार्ट्स बना सकते हो। तो कमेंट में बहुत लोगों ने पूछा कि सर आप थ्री कैंडल पैटर्न्स नहीं बता रहे हैं, आप सिर्फ टू कैंडल पैटर्न बता रहे हैं। तो देखिए थ्री कैंडल पैटर्न्स अब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और एक अलग तरीके से डिस्कस करूंगा जिसे हम ब्लेंडेड फॉर्म बोलते हैं। ब्लेंडेड फॉर्म में डिस्कस करेंगे। तो आइए एक एक करके ये blending को और चार्ट्स पे देखेंगे, बहुत सारे चार्ट्स पे देखेंगे, अपने को समझने में भी मजा आएगा। अब यहाँ पे देखिए थ्री कैंडल पैटर्न जिसे मॉर्निंग स्टार बोला जाता है, राइट। ये मॉर्निंग स्टार, वो जिन्होंने morning star sir evening star, ये तो आपने बताया नहीं। अरे यार ये एक दो तीन दिन इसे आप ऐसे पढ़ोगे तो एक तरह से आपको कंफ्यूजन होगा कि हो क्या रहा है भाई। एक तो सेलिंग आई, फिर डोजी आया, फिर बाइंग आई। अब इन तीनों को जोड़ दो ना, this plus this plus this, तो अल्टीमेटली क्या बन रहा है? अल्टीमेटली ये हैमर बन रहा है, ये थॉर का हैमर, राइट। तो blending, इसलिए अपने को कंफ्यूजन करना ही नहीं है, अपने को ट्रिपल कैंडल पैटर्न में जाना ही नहीं है। अगर आप चाहो तो डबल कैंडल पैटर्न भी छोड़ सकते हो। जो वो चैनल कैंडल प्रोग्रेशन याद है आपको, कैंडल प्रोग्रेशन वाली स्लाइड, तो कैंडल प्रोग्रेशन भी आप अगर कर लो और उसके बाद आप blending करना शुरू कर दो दो या तीन दिन के प्राइस एक्शन को, तो ब्यूटीफुल रिजल्ट आपको मिलेगा। This is called blending of candles, इसे blending बोला जाता है। अभी ध्यान दीजिए दोस्त, मतलब कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आपको ये पीपीटी चाहिए, आपको ये प्रेजेंटेशन चाहिए, तो अभी आपको क्या करना होगा ना कि आपको ये वीडियो शेयर कर देना है। बहुत सारे Telegram, WhatsApp, Facebook, Twitter, LinkedIn, बहुत सारे ग्रुप में आप हो, बहुत सारे, आप मानोगे तो नहीं, जहां पर भी आप देखोगे स्टॉक टिप है पहुंच जाओगे, फ्री स्टॉक टिप तो पहुंच जाएंगे। फ्री में तो बहुत मजा आता है अपने को लेने में, राइट। तो फ्री के लिए तो अपने कहीं पर भी पहुंच जाएंगे, और वो फ्री वाले जो कर रहे हैं ना वो अपने को समझ में नहीं आता। तो आप क्या करो, वहां पर आप एक नॉलेज का दिया जलाओ, नॉलेज की बत्ती जलाओ और ये वीडियो उन ग्रुप्स में शेयर करो। और फिर हमें इस नंबर पे nine seven four eight one seven double three double three इस नंबर पे एक स्क्रीनशॉट भेज दो कि सर हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया है। हमारा जो बंदा ये नंबर लेके बैठा है आपको या तो पीपीटी भेज देगा या आपको लिंक भेज देगा जहां पर ये पीपीटी होस्टेड है।
आराम से जाओ, डाउनलोड करो, देखो, सीखो, शेयर करो। तो blending ऑफ द कैंडल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आइए इसको <coughs> चार्ट्स पे देखते हैं। तो यहां पर अगर आप देखो, यहां पर क्या हुआ, पहले इस चार्ट को देखते हैं। यहां पर देखिए, इस कैंडल को मैंने यहां पर बना दिया है, ये कैंडल को मैंने यहां पर बना दिया है, बड़ा कर दिया है। तो यहां पर आपने देखा पहला अप डे था, दूसरा एक शूटिंग स्टार टाइप का डाउन डे था, और तीसरा एक फॉलो नीचे की तरफ डाउन डे था। अब अपने को समझ में नहीं आ रहा, अब अपने को तो ये भाई यहां पर ये भी बुलिश लग रहा है, ये भी बुलिश लग रहा है, दो दिन बेरिश लग रहा है, करे क्या, समझ में नहीं आ रहा है। तो हमने क्या किया ना, इन तीनों कैंडल को जोड़ दिया, this plus this plus this, और इन तीनों कैंडल को जोड़कर हम लोगों को ये प्राइस एक्शन मिलता है यहां पर, दिस प्राइस एक्शन। अब मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखाता हूं। देखिए ये तीन कैंडल थे, वन टू थ्री। पहला वाला कैंडल बुलिश, दूसरा वाला शूटिंग स्टार, तीसरा वाला एक तरह से इवनिंग स्टार है, जो भी बोलिए। तो हमने क्या किया, इसको जोड़ा और तीनों को जोड़ने के बाद जो रिजल्ट मिला वो ये शूटिंग स्टार। अब यहां पर देखो आपको ये ट्रेंड जो है ना ज्यादा विकसित दिख रहा है, ये इसमें ज्यादा अंडरस्टैंडिंग है, कंफ्यूजन नहीं है। दो तीन चीजें देखने की जरूरत नहीं है। लास्ट तीन दिन में सेलिंग आई है, बस सीधा सीधा आपके पास एक जवाब यहां पर है कि last three days there has been selling, three days of selling, सीधी सीधी बात, तीन दिन यहां पर सेलिंग आई है। दोनों सेम चार्ट है, ये थ्री डी है, ये तीन दिन का चार्ट है, तीन दिन लास्ट में सेलिंग आई है, एकदम सरस, कोई झमेला नहीं। blending ऑफ कैंडल फायदा होता है। और मैं जनरली क्या होता है ना कि तीन दिन के कैंडल्स को ब्लेंड करने में मुझे ज्यादा सुविधा आती है। अब यहां पर आप देखो, ये बजाज ऑटो का वन डे का कैंडल है। अब आपको यहां पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हुआ क्या, लाइट यहां ये बुलिश बुलिश, ये इनसाइड कैंडल, उसके बाद ये डोजी, हो क्या रहा है सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ये बुलिश है कि बेरिश है। तो एक काम करो ना भाई, जोड़ दो इन सबको, जोड़ दो और जोड़ के देखते हैं। जोड़ के देखने से हमें दिखाई देता ओहो भाई कैंडल के सर पे तो चोटी आ गई है, वाह। तो जब चोटी आ जाती है तो इसका मतलब क्या होता है कि सेलर्स ने अपना पर्चा दिखाया, सेलर्स ने अपना टीजर दिखाया कि अभी हम जिंदा है, है ना। तो नाउ अब याद करो वो कैंडल प्रोग्रेशन, कैंडल प्रोग्रेशन वाला वीडियो याद करो। तो यहां पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि सेलर्स हैव अपीयर्ड, राइट। ये अच्छे मूव के बाद यहां पर पहला सेलर अपीयर हुआ, यहां पर अब आपको डोजी मिल गया, कैंडल की बॉडी छोटी हो गई। अब हमें सिर्फ एक कंफर्मेशन चाहिए, अगर ऐसा कंफर्मेशन आ जाता है एक सेलिंग का, देन प्रोबेबली हम ये कह सकते हैं कि ट्रेंड यहां से या तो कंसोलिडेट होगा या यहां करेक्ट होगा, व्हाटएवर, वो तो रिएक्टिव एनालिसिस है तो हम बाद में रिएक्ट करेंगे। लेकिन यस, यहाँ पर हम लोगों को इंडिकेशन क्या मिला कि भैया अगर पोजीशन लॉन्ग है तो एक बार या तो अपने स्टॉप को टाइट कर लो या कुछ प्रॉफिट बुक कर लो। 80% ऑफ प्रॉफिट कम से कम बुक करो भाई मेरे, बुक 80%, क्योंकि यहाँ पर कैंडलस्टिक आपको बता रही है कि बेयर्स आ गए हैं, बेयर्स आ गए हैं, ये आपको बता रही है यहाँ पर, तो कम से कम 80% बुक कर लो। ये तरीका होता है कैंडल्स को ब्लेंड करके देखने का, बहुत ही उम्दा तरीका है कैंडलस्टिक को इस्तेमाल करने का। अब यहाँ पर देखिए लास्ट में अगर आप देखोगे नीचे में देखिए यहाँ पर दो कैंडल्स हैं, ये ब्रिटानिया का डेली चार्ट है, ये दो कैंडल तीन कैंडल आपको यहाँ पर लाल दिख रहा है, लाल दिख रहा है, ना ग्रीन दिख रहा है, कि आपको एक तरह से कंफ्यूजन हो रहा है कि समझ में नहीं आ रहा हो क्या। ये लास्ट दो तीन दिन के कैंडल पैटर्न को आप अलग अलग करके पढ़ करके पढ़ोगे तो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा, लेकिन अगर मैं इसको ब्लेंड कर देता हूं तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। बुल सैश पैटर्न है, यहाँ प्रो गैप है, ये बुल सैश पैटर्न है, ये प्रो गैप है, कंफ्यूजन ही दूर हो गया, यहाँ कंफ्यूजन ही दूर हो गया। The beauty of blending, candles को ब्लेंड कर दीजिए, ठीक है। और अब आप देखो इसके साथ अभी इसी सेशन में जो हम लोगों ने पढ़ा record session count, right, 1 2 3 4 5 6 7। अब 7 8 कैंडल यहां पर भी है, 7 8 कैंडल हमें लोअर लो मिल गए, record session count हो गया। अब क्या करेंगे, नया शॉर्ट तो नहीं करेंगे, ब्लेंडेड कैंडल्स में record session count कर रहे हैं सर, नया शॉर्ट नहीं करेंगे। Record session count का मतलब क्या होता है, मोस्ट प्रोबेबली ट्रेंड जो है या तो साइडवेज जा सकता है या चेंज हो जाएगा। यहाँ साइडवेज गया, फिर यहाँ पर साइडवेज मूवमेंट, यहाँ पर ब्रेकआउट जो मिल रहा है, ब्रेकआउट के पहले इस कंसोलिडेशन में बुल सैश बन रहा है, then there is a breakout from this consolidation, the move is up, right, ये वापस ऊपर की तरफ गया। तो देखिए दोनों चीजों को अब हमने मिला दिया। अब ऐसा आपको क्या करना है, सारे कैंडलस्टिक जो आपने सीखे हैं उन सबको इस तरह से प्रैक्टिस करना है, बार बार keep practicing, again and again and again, keep practicing. तो this is blending of the candles, record session count, blending of the candles, advance concept है, एक लेवल ऊपर, blending of the candles. Friends आगे बढ़े उससे पहले आ, ये हमारे कुछ मास्टर ट्रेडर्स के परफॉर्मेंस है। जैसे आप जानते हो कि हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है और यहाँ पर देखिए ये हमारे मेंटी है जिन्होंने लास्ट मंथ में ही कुछ करीबन 76 लाख का प्रॉफिट किया है। और ये हमारे और मेंटी हैं जो दिखा रहे हैं 11 लैक्स, 9 लैक्स, 7 लैक्स, 9 लैक्स, 7 लैक्स। और बाकी ये जो हमारा लाइव स्ट्रीम फीचर है, राइट, उसमें देखो यहाँ पर ये लिखते हैं कि ट्रिपल फाइव डिजिट में गेन हो गया and you can see 97,000, और उसके बाद ये 30,000 का प्रॉफिट, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो 70,000 का प्रॉफिट।
तो ये जो है लाइक हमारा मार्केट master trader जो हमारे बंदे जो जिन्होंने लिया है उनका ये परफॉर्मेंस है। और ये हमारा master trader program है। Master trader program क्या है फ्रेंड्स? हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है जो कि हम अपने इस प्लेटफॉर्म स्टॉक क्लब के थ्रू डिलीवर करते हैं। इसमें हंड्रेड आवर्स की एक्सटेंसिव इन डेप्थ लर्निंग है, जो कि आपको हम वीडियो देंगे। सब एडवांस वीडियोस है, आपको देखनी होती है और उस वीडियो को देखकर आपको सीखना होता है। उसके बाद आपकी कोई भी डाउट क्वेरीज होती है उसके लिए आपके साथ यहाँ पर हमारी मीटिंग होती है और इस मीटिंग में हम आपके डाउट क्वेरीज जो भी हैं वो लेते हैं। हमारी कम्युनिटी है जहाँ पर मैं खुद हूँ, वहाँ पर उस कम्युनिटी में, और बाकी हमारे सीनियर traders भी हैं जो कि आपको असिस्ट करते रहेंगे हमेशा। मतलब कि कोई भी चार्ट अगर आप वहाँ पर पुल अप करते हो, आपको कोई डाउट होते हो तो हमारे traders आपको असिस्ट करेंगे। हमारे जितने भी स्कैनर्स हैं हम सब आपके साथ शेयर करेंगे। स्कैनर्स यहाँ पर आपको सारे शेयर मिल जाएंगे, सारे स्कैनर्स मिल जाएंगे। और बाकी बहुत सारे आपको चार्ट्स लर्निंग के लिए मिलते हैं, जो आप समझिए इंडाइसिस के ऊपर, स्टॉक्स के ऊपर, कमोडिटीज़ के ऊपर, सेक्टर, फोरेक्स, तो बहुत सारे चार्ट्स आपको मिलते हैं लर्निंग के लिए। तो ये हमारा master trader program है। अभी हम लोगों ने हाल ही फिलहाल ही में इसमें एक स्मार्ट चार्ट ये इंट्रोडक्शन किया है। ये स्मार्ट चार्ट क्या है? ये स्मार्ट चार्ट आप जब भी किसी भी कैंडल पे अपने माउस को लेके आओगे ना फ्रेंड्स, तो उस कैंडल पे ये सारी एनालिसिस आपको करके दे देगा अपने आप। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको अपना दिमाग लगाना ही नहीं है। हमारे, हमारी मैक्सिमम एनालिसिस ये करके दे देगा। ये आपको बता देगा कि यहाँ पर ये ये हो रहा है। अब आपको बस ये सोचना है कि यहाँ पर आपको लॉन्ग लेना है कि नहीं लेना है अपने प्रोग्राम के हिसाब से। तो आपकी एनालिसिस का जो बर्डन है वो यहाँ पर 90% तक हम लोगों ने कम कर दिया। ये आपके एनालिसिस का बर्डन 90% तक कम हो गया। ये स्मार्ट चार्ट trading व्यू के साथ हम लोगों ने कोलैब करके ये अपने प्लेटफॉर्म पे स्टॉक क्लब पे ही हम लोगों ने इसे इंक्लूड किया है। तो this is a very very advance charting. पूरे दुनिया में, पूरी दुनिया में इस तरह का ऑफरिंग कोई नहीं करता, नोबडी, राइट। तो ये जब हम कर रहे हैं तो वी आर सीरियस लर्नर्स, और हम चाहते हैं कि हमारे साथ सीरियस लर्नर्स ही जुड़े। तुक्का मार के बिंज वॉचिंग के लिए कोई मत आओ। अगर सीरियस हो सीखने के लिए, पैसे कमाने के लिए सीरियस हो, then please you are welcome. Otherwise कोई जरूरत नहीं है मेरे मेरे प्रभु। जैसा चल रहा है चलने दो, लॉस खाते रहो, भगवान का नाम लेते रहो, लॉस खाओ हरि जपो, लॉस खाओ हरि जपो, कोई दिक्कत नहीं है। मत आओ मेरे पास, मेहनत करनी पड़ेगी। उसके अलावा फ्रेंड्स ये कुछ शॉर्ट कोर्सेज भी हैं हमारे।
जो कि आप अगर ऑप्शन में ट्रेड करना चाहते हो तो ये हमारा ऑप्शन का प्रोग्राम है। ये बहुत ही डायरेक्शनल trading के लिए बहुत ज़्यादा फेमस प्रोग्राम है। अभी लोगों ने इसे लिया है, बहुत ही उनको फ़ायदा हो रहा है। ये हमारा आरएसआई का प्रोग्राम है। अगर आप आरएसआई को इन डेप्थ सीखना चाहते हो, मैंने एंड्रू कार्डवेल से आरएसआई सीखा है, उनके मेंटरशिप के अंदर ही सीखा है। तो अगर आप सीखना चाहते हो आरएसआई तो यहाँ पर आरएसआई को भी आप ले सकते हो। 20 कॉन्सेप्ट इसमें हम लोगों ने डिस्कस किए हैं आरएसआई के ऊपर। उसके अलावा यहाँ पर इंट्राडे और स्विंग trading का प्रोग्राम है, आप वो भी ले सकते हो। यहाँ पर सी पैट हमारा प्राइस एक्शन का प्रोग्राम है और हम लोगों ने कुछ कॉम्बोज भी बनाए हैं। आपको अगर दो तीन प्रोग्राम लेने हैं तो कुछ कॉम्बोज भी हैं जो आप, और अगर आप ये प्रोग्राम लेकर अगर आपको लगता है कि थर्टी डेज के अंदर अगर आप डिसाइड करते हो कि आप मास्टर ट्रेडर में अपग्रेड करना चाहते हो, तो ये प्रोग्राम में आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है वो हम आपकी एडजस्ट कर देंगे, लेकिन थर्टी डेज के अंदर। अब हम नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं जो कि है momentum trading. अरे यार ये तो गजब हो गया, candlesticks के साथ momentum trading. हाँ, कैंडलस्टिक के साथ momentum trading. सर कैंडलस्टिक तो प्राइस एक्शन का टूल है। हाँ तो क्या हुआ, momentum trading करके दिखाते हैं ना उसके साथ, यही तो फर्क है। तो momentum trading किसे बोल, किसे बोलते हैं? जब कोई भी प्राइस एक्शन या कोई भी प्राइस एक डायरेक्शन में बहुत फास्ट मूव कर जाती है तो उसे हम momentum trading बोलते हैं। तो momentum trading का हम कैंडलस्टिक से कैसे लाभ उठाए, कैसे फायदा उठाए momentum trading का, इस पे आइए चर्चा करते हैं। तो यहां पर आप देखिए फ्रेंड्स, एक टिपिकल प्राइस एक्शन आपको दिखाई दे रहा है और बहुत ही किताबी एक सेटअप दिखाई दे रहा है। एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस टूटता है और वो रेजिस्टेंस जो है वो रीटेस्ट होता है, राइट। और दुनिया में सब खुश कि यहां पर रीटेस्ट पे तो हैमर बन गया, ये तो चांद पे जाएगा, राइट। स्पेसएक्स का रॉकेट लेंगे, इसके पीछे जलाएंगे ऐसे और ये ओके, सबको यही सोचेंगे, सबको यही सोचेंगे। ट्विटर पे भी आ जाएगा, टीवी पे भी आ जाएगा, आप भी खुश हो जाएंगे क्योंकि लेडीज बोलती है ना टीवी पे लिपस्टिक विपस्टिक लगा के, पाउडर लगा के, एकदम मेकअप टेकअप मस्त है ना। और अगर कोई लेडीज बोले तो हम कैसे ना कर सकते हैं, दिल तो हमारा पिघल ही जाता है, है ना, दिल तो बच्चा है जी। तो यहां पर आप क्या करोगे, उसको ले लोगे। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है, राइट? ये भी तो हो सकता है फ्रेंड्स। देखिए सेटअप में कोई भी खराबी नहीं थी। अगर आप यहां पर ये सेटअप को देखोगे तो सेटअप में टेक्निकली कोई भी खराबी नहीं थी, setup was very very wonderful. लेकिन after all this is market, सबका पप्पा है, इसके ऊपर कुछ नहीं है, जो इसके मन में आएगा ये वही करेगा, सलमान भाई। तो अब एज ए ट्रेडर अपने क्या करेंगे, या तो अपना स्टॉप लॉस यहां पर आ गया, अपने स्टॉप लॉस खा लिए, इसको लेके रोते रहो, या यहां पर भी कैश इन कर देते हैं, यहां पर भी हम जो है कुछ कमाने का सोचते हैं। तो ये पैटर्न्स से आप कैसे फायदा उठा सकते हो जो पैटर्न फेल हो जाते हैं। हैमर सपोर्ट में फेल हो गया, इसका फायदा कैसे उठाएंगे? अगर आप का हैमर सपोर्ट में फेल हो गया तो क्या आप यहां पर एक शॉर्ट कर सकते हो, छोटा शॉर्ट, हैमर के ऊपर थोड़ा सा ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस लगाकर शॉर्ट कर दें तो दो चार परसेंट आपको तो मिल जाए, कम से कम दो से पांच परसेंट का मूव तो ले पाओगे, है कि नहीं? तो आइए इसको थोड़ी अच्छी तरह से देखते हैं। Now we can use this observation to momentum trade. कैसे? अब आइए एक एक करके देखते हैं। यहां पर देखिए, बहुत टिपिकल, राइट, बहुत अच्छा मूव। ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, रेजिस्टेंस ब्रेक होकर वापस आकर इस सपोर्ट लाइन को छूता है और यहां पर ये हैमर बनता है। तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है, हैमर है, स्ट्रॉन्ग हैमर है। अब क्या होगा ना कि हम तो लॉन्ग के लिए सोचेंगे ऑफ कोर्स, लेकिन जैसे ही ये एरिया टूटने लगे और जैसे ही इसके लो के नीचे प्राइस बंद होने लगे करीबन तीन बजकर पंद्रह मिनट पर, जैसे ही इसके लो के नीचे प्राइस बंद होने लगे आपका काम शुरू हो जाएगा। छोटे समय के लिए, दो से तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए दो से पांच परसेंट का मूव पकड़ने की सोचेंगे। यहां पर देखिए क्या किया हम लोगों ने। अब हम लोगों ने देखा कि ये हैमर हमारे रडार पे था, राइट, लेकिन यहां पर प्राइस टिक नहीं पाई और इस हैमर के लो को तोड़कर यहां पर ऑलमोस्ट लोस पे बंद हो रही है। करीबन सवा तीन बजे हम यहां पर देखेंगे कि क्या हालत है। प्राइस अगर लोस पे बंद हो रही है, हैमर टूट गया है। अब हम क्या करेंगे, यहां पर अपना sell at the close, close के पास हम सेल करेंगे सवा तीन बजे, हैमर के हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगेगा। momentum ट्रेड है, स्टॉप लॉस बहुत बहुत जरूरी है, ये चीज ध्यान रखिएगा। और उसके बाद आप देखो कि आप बहुत ही कम समय पे, राइट, लाइक वन टू थ्री फोर, चार दिन के अंदर थ्री इज टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का ट्रेड जो है वो आपको मिल सकता है। This is called momentum trading using candle failure. बहुत इन डेप्थ वाली चीज है ये momentum trading, कैंडल फेलियर को यूज करके। भाई सब कुछ ठीक था ना, यहां सपोर्ट था, सपोर्ट पे हैमर बन रहा था, everything was good, right, it was looking like a perfect puzzle. और लेकिन यहां पर गेम ही उल्टा कर दिया। एंड देन अगर जैसे गेम उल्टा हुआ आप भी पलट जाओ, एकदम पलट जाओ, कोई वांदा नहीं, आपका पैसा है, शर्म किस चीज की है, है ना। तो दिस इज मोमेंट, लेकिन this is type of expert trading, थोड़ी एक्सपर्ट trading में इसको कैटेगराइज किया जाता है। तो ये नेक्स्ट एक और एग्जांपल देखते हैं। अब यहां पर देखिए क्या हुआ, एकदम स्ट्रॉन्ग पैटर्न, राइट, ये यहाँ से ब्रेकआउट हो रहा है and you get a shooting star, resistance बन रहा है, रेजिस्टेंस पे शूटिंग स्टार मिल रहा है अपने को। तो हम लोगों को तो क्या बताया गया है कि अगर रेजिस्टेंस पे शूटिंग स्टार मिले, राइट, तो most probably this is a signal that the market is weak, या मार्केट वीक हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, जनरली वेट करेंगे शूटिंग स्टार के नीचे सेल करने का और इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगेंगे जनरल में, जनरली जो किया जाता है क्योंकि रेजिस्टेंस पे। लेकिन अगर ये शूटिंग स्टार फेल हो जाए तो क्या हो, ये फेल हो जाए तो क्या हो, तो बैठ के रोएँगे ना, रोएँगे नहीं, इसका हम फायदा उठाएँगे। देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ये शूटिंग स्टार के नीचे प्राइस तो कभी क्लोज हुई नहीं और दो सेशन के बाद हम देखते हैं कि शूटिंग स्टार के ऊपर जो है वो प्राइस जाना शुरू कर दिए, शूटिंग स्टार के ऊपर जो है प्राइस जाना शुरू कर दिए। तो आप जो है यहाँ पर एट क्लोज एंट्री करोगे और इधर में आपका एसएल रहेगा। मोमेंटम ट्रेड दो पाँच दिन के लिए and then you can see एक बहुत अच्छा थ्री इज टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, थ्री इज टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है। मतलब तीन, अगर आपने एक रुपए जो है, अ, रिस्क लिया है तो आपको तीन रुपए मिलेंगे, सौ रुपए रिस्क लिया तो तीन सौ मिलेंगे, एक लाख रुपए रिस्क लिया तो तीन लाख मिलेंगे, सबके लिए बोल दिया। तो दिस इज momentum trading. जब कोई स्ट्रॉन्ग कैंडल पैटर्न फेल हो जाए, जो जब, जब ऐसा कोई कैंडल पैटर्न जो आपको बहुत कन्विक्शन लग रहा हो कि ये, ये पास होगा, इसमें अच्छी मूवमेंट मिलेगी और वो फेल हो जाए, then probably this is the best trading opportunity in the उल्टा डायरेक्शन। momentum trading इसे बोला जाता है। प्रैक्टिस करिए, करके देखिए, मजा आएगा, मजा आएगा। तो ये कैंडल, और जैसे मैंने कहा कि अगर आपने लास्ट के पाँच एपिसोड देख लिए हैं, ये पांचवा एपिसोड है, तो आज के बाद आपको candlesticks में इसके बाहर कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये कैंडलस्टिक के बारे में ये सारी एनालिसिस, और अब आज यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में कुछ नया शुरू करेंगे, आ, देखते हैं क्या शुरू किया जाए। आप बताइए अपने सुझाव विचार नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख के बताइए कि क्या आपको सीखना है। आर एस आई के बारे में बात करें कि इंडिकेटर्स के बारे में बात करें, आ, कि आप टॉपिक बताओ, आ, तो हम उसके ऊपर जरूर वीडियो बना के लाएँगे। आ, तब तक के लिए मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबसे इजाजत माँगता हूँ। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत एंड स्टे सेफ।